Hello friends, welcome to you. जो हमारे संविधान की सीरीज चल रही थी, इसमें हमने तीस तक अनुच्छेद कर लिया था और उसके बाद इकतीस को भी देख लिया था जो कि निरसित कर दिया गया है, और उसको यहाँ से हटाकर अनुच्छेद 300 क में जोड़ा है। पिछले वीडियो में मैंने एक गलत बता दिया था फैक्ट, 331 का नहीं था, 300 का था, वो बाई मिस्टेक मैंने 331 का लिख दिया, कानूनी अधिकार बना दिया था, तो उसको आप करेक्ट कर लीजिए। अब आता है अनुच्छेद 32। अनुच्छेद 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार है कि जैसे हमारे जो पाँच छह मूल अधिकार है कि समानता का अधिकार, फिर स्वतंत्रता का अधिकार, फिर शोषण के विरुद्ध अधिकार, फिर धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, शिक्षा व संस्कृति का अधिकार, और अंत में जो छठा है वो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो जो समानता का अधिकार है वो तो 14 से 18 तक है, फिर स्वतंत्रता का अधिकार है जो 19 से 22 तक है, फिर शोषण के विरुद्ध अधिकार है जो उन तेईस और 24 है, फिर धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है जो 25 से 28 तक, और शिक्षा व संस्कृति का अधिकार है वो उनतीस व तीस में है। इकतीस जो कि हटा दिया और बत्तीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार, उपचारों का अधिकार अनुच्छेद है बत्तीस, ये क्या कहता है? अनुच्छेद बत्तीस जो हमने पीछे अनुच्छेद पढ़े हैं जो मूल अधिकारों के, उनकी रक्षा की गारंटी लेता है। मतलब कि संवैधानिक उपचार है, ये सुप्रीम कोर्ट को ये अधिकार देता है कि अगर जो पीछे हमने चौदह से लेकर तीस तक जो अनुच्छेद बताए हैं, जो मूल अधिकार बताए हैं, उनका अगर हनन होता है तो ऐसी परिस्थिति में अनुच्छेद बत्तीस उनको गारंटी प्रदान करता है कि उनका हनन नहीं होना चाहिए। उनको सुप्रीम कोर्ट को यह अधिकार प्रदान करता है कि आप कुछ ऐसी रिट जारी कर सकते हैं जिसके द्वारा अगर इन अधिकारों का हनन होता है तो आप उस पर रोक लगा सकते हैं, आप उस अधिकारों को आप उनकी सुरक्षा कर सकते हैं, सुरक्षा की गारंटी देता है। तो अनुच्छेद बत्तीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहता है और सुप्रीम कोर्ट को यानी कि उच्चतम न्यायालय को ये अधिकार देता है, उच्चतम न्यायालय को अधिकार देता है कि आप पांच प्रकार की रिट जारी कर सकते हो, पांच प्रकार की रिट जारी कर सकते हो। इसी प्रकार उच्च न्यायालय जो हाई कोर्ट है उसको भी ये पांच प्रकार की रिट जारी करने का अधिकार है। इसके अलावा उच्च न्यायालय को एक और छह रिट जारी करने का अधिकार होता है। लेकिन इन रिटों के बारे में हम विस्तार से अध्ययन अलग से करेंगे, पांचों रिटों के बारे में। यहां मैं शॉर्ट में बता दे देता हूं कि एक तो बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट है, ये जारी कर सकता है सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालय, यानी कि उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट कर सकता है। कब? जब हमारे मूल अधिकारों का हनन हो। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार पृच्छा, ये पाँच प्रकार की रिट जारी करता है, कर सकता है उच्च, उच्चतम न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट। कब? जब इन मूल अधिकारों का हनन हो, मूल अधिकारों में कोई अगर चोट पहुंचाए मूल अधिकारों को, ऐसी परिस्थिति में ये पाँच प्रकार की रिट जारी करके सुप्रीम कोर्ट इनकी रक्षा कर सकता है। ये अधिकार देता है अनुच्छेद 32 हमें उपचारों की। अगर हमारा कोई संविधान, जैसे हमें कोई प्रॉब्लम हो कोई मूल अधिकारों से संबंधित, तो हम सीधे सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में जाए चाहे हाई कोर्ट में जाए, कहीं पर भी जा सकते हैं, हमें सभी प्रकार हमें न्याय मिलेगा। तो ये कहता है अनुच्छेद 32। अनुच्छेद 32 के बाद हम 33, 34 और 35 को देख लेंगे तो हमारे इस जो मूल अधिकार वाला भाग तीन है ये कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए, तो अनुच्छेद, अब अनुच्छेद 33 देखते हैं हम। 33, 34 और 35 को समझिए आप दोनों तीनों को साथ में। अनुच्छेद 33, अनुच्छेद 34 और अनुच्छेद 35। अनुच्छेद 33 कहता है कि संसद अर्धसैनिक बल यानी कि जो सीआरपीएफ होती है, सैनिक यानी कि सेना या पुलिस के जवान या कोई आईबी यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि जो खुफिया एजेंसी होती है, कुछ कानून बनाकर उनके मूल अधिकारों में कमी कर सकती है, ऐसा कहता है अनुच्छेद 33। किस किस के? सेना, आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो जो खुफिया एजेंसी होती है, आईबी, पुलिस या अर्धसैनिक बल, इनके मूल अधिकारों में कमी कर सकती है। जो मूल अधिकार मिले हुए हैं इनके मूल अधिकारों में कमी कर सकती है। यानी कि अगर कोई मूल अधिकारों में, जैसे मूल अधिकार है और कोई सेना का जवान है, उसको वो मूल अधिकार नहीं मिल रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में, ऐसी परिस्थिति में वो सुप्रीम कोर्ट में जाके अपने सुप्रीम कोर्ट द्वारा रिट जारी नहीं करवा सकता कि मुझे इस मूल अधिकार का लाभ नहीं मिल रहा है या इस मूल, मेरे इस मूल अधिकार का हनन हुआ है। क्योंकि सेना, आईबी, पुलिस, अर्धसैनिक बल को स्पेशल संसद को ये शक्ति है कि वो कुछ कानून बनाकर उनके मूल अधिकारों में कमी कर सकती है, क्योंकि वो खुफिया एजेंसी है, देश की रक्षा, एकता, अखंडता के लिए है, इसलिए उनको अलग से कानून बनाकर मूल अधिकारों में कमी कर सकती है। फिर अनुच्छेद 34 कहता है कि मार्शल लॉ की स्थिति में, मार्शल लॉ या कानून, मार्शल लॉ या कानून का मतलब है सेना का शासन, सैनिक शासन, यानी कि सेना का शासन अगर किसी क्षेत्र में या देश में है, मार्शल लॉ लागू हुआ है, तो उस समय हम अपने संविधानों के जो मूल अधिकार है संविधान में, उनकी मांग नहीं कर सकते। मार्शल लॉ किसी कारणवश लगेगा, परिस्थिति में लगेगा, तो उन परिस्थितियों में हम अपने मूल अधिकारों का या फिर सुप्रीम कोर्ट हमारे मूल अधिकारों की रक्षा नहीं कर सकता है, क्योंकि वो मार्शल लॉ कानून के तहत उनको प्रतिबंध किया हुआ है कि जैसे किसी क्षेत्र में लग गया है मार्शल लॉ यानी कि सेना का शासन, तो ऐसी परिस्थिति वहाँ पर अनुच्छेद चौंतीस के तहत हमारे मूल अधिकार काम नहीं करेंगे, वो जो सेना का कानून होगा वो काम करेगा। तो तैंतीस तो कहता है कि खुफिया एजेंसी, पुलिस, आईबी या जो अपने सेना होती है, अर्धसैनिक बल है, इनके अधिकारों में कमी कर सकती है संसद कानून बनाकर। और अनुच्छेद चौंतीस कहता है कि अगर मार्शल लॉ लग जाता है किसी क्षेत्र में या देश में, तो ऐसी परिस्थिति में हमारे मूल अधिकार समाप्त हो जाएँगे। फिर अनुच्छेद पैंतीस कहता है कि संसद को संसद को मूल अधिकारों के संबंध में कानून बनाने की शक्ति है। मूल अधिकारों के संबंध में संसद कानून बना सकती है, बशर्ते वो मूल अधिकारों में कमी नहीं करेगी या संविधान के मूल ढांचे को परिवर्तन नहीं करेगी, या संविधान जो चाहता है, हमारे संविधान जो चाहता है उसमें संसद कमी नहीं करेगी। जैसे तो कोई अनुच्छेद इक्कीस कहता है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, जीवन जीने का अधिकार। अब संसद तो कानून बनाकर उसको समाप्त कर दे, फिर तो वो संविधान के मूल ढांचे की उल्लंघन हुआ, तो ऐसा नहीं कर सकती है। लेकिन हाँ, संसद कुछ कानून बना सकती है, कुछ संशोधन कर सकती है इसमें अनुच्छेद पैंतीस में कोई न, जैसे अनुच्छेद इक्कीस का जोड़ा है शिक्षा के लिए, तो वो भी संसद कानून बना सकती है, संसद के पास अधिकार है, तो संसद को अधिकार है कानून बनाने का, मूल अधिकारों में संशोधन करने का। ये हुआ अनुच्छेद बत्तीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार सुप्रीम कोर्ट को पांच प्रकार की रिट जारी करने की शक्ति देता है। इसी के साथ साथ अनुच्छेद 226, अनुच्छेद 226 में उच्चतम उच्च न्यायालय जो हाई कोर्ट है राज्यों के, उनको रिट जारी करने की शक्ति देता है। कौन कौन सी बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार पृच्छा, ये जो रिट है पांच प्रकार की, ये रिट जारी कर सकता है। कब कर सकता है? जब हमारे मूल अधिकारों का हनन हो। फिर अनुच्छेद तैंतीस खुफिया एजेंसी, अर्धसैनिक बल, सेना, पुलिस या कोई भी ऐसी एजेंसी जो देश के रक्षा के लिए है, उनके मूल अधिकारों में कमी कर सकती है, या उनके जो व्यक्ति है, उनके जो व्यक्ति है उनमें कार्यरत है, उनके लिए मूल अधिकारों में कमी कर सकती है। अनुच्छेद चौंतीस कहता है कि मार्शल लॉ यानी कि सेना का शासन लग जाने पर हमारे मूल अधिकार प्रवृत्त नहीं होंगे या उनके ऊपर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। और अनुच्छेद पैंतीस कहता है कि संसद को मूल अधिकारों के संबंध में संशोधन करने और कानून बनाने की शक्ति है। तो ये बात कहती है अनुच्छेद 35 तक। अब इसके बाद आता है भाग चार, और भाग चार शुरू होता है छत्तीस से लेकर इक्यावन तक, जो कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, DPSP, directive principle of state policy. ये पढ़ेंगे हम आगे। Thank you for watching. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। Thank you.